Hi guys, good morning and welcome back to the channel. जितने भी लोग यहाँ पे आज मेरा ये ब्लॉग देख रहे हैं सबको हैप्पी सावित्री व्रत। जब तक ब्लॉग पोस्ट होगा सावित्री व्रत तो ख़त्म हो गया होगा। थर्टी मई को था, सोमवार को। तो बहुत सारे बाहर उड़ीसा के बाहर जो जगह है वहाँ पे ये वट सावित्री के नाम पे फेमस है, जिसमें बहुत सारे जंगली फ्रूट्स मतलब उसमें मेनली प्रसाद चढ़ाते हैं। जैसे आप देख सकते हैं तरह तरह के बेर है, कटहल है, पाइनएप्पल है, कोकोनट है, बनाना है, आम है, लीची है, जितने भी फल होते हैं सब पूजा जाता है। साथ में सुहागनों वाली जो सामान है वो पूजा जाता है। इसमें क्या क्या है ऑलरेडी मैंने शेयर किया हुआ है इससे पहले ब्लॉग में, आप चाहे तो चेकआउट कर सकते हैं। और साथ में ये जो मूंग है, कच्चा मूंग, उसको साफ़ करके दो तीन घंटा पहले भिगो के उसमें नारियल और गुड़ डाल के भी पूजा जाता है, वो भी प्रसाद चढ़ता है। और साथ में ये रहा मेरा आज का आउटफिट। तो इसका मैं क्या पहन रही हूँ, मम्मी क्या पहन रही है, मीशो का एक बहुत ही प्यारा सा हॉल मैंने शेयर किया है इससे पहले वाले वीडियो में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूँगी, ज़रूर चेकआउट करिए। बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में इतनी प्यारी साड़ी मिल गई है। I hope आप लोगों को भी अच्छी लगेगी, तो ज़रूर चेकआउट करना। तो यहाँ पे मैं प्रसाद लेके जा रही हूँ पूजा करने के लिए। एक्चुअली हमें थोड़ा दूर जाना है, पापा के जो फ्रेंड है उनके यहाँ जाना है और उनके पास वाले कहीं पे पूजा हो रहा है। तो मम्मी पापा के साथ पहले चली गई थी और अभी मैं निकल रही हूँ। और साथ में देख सकते हैं मैं आलता लगाई हूँ, क्योंकि आलता तो मेन रहता है सुहागनों का लगाने का। तो अभी मैं नीचे जा रही हूँ, पापा नीचे वेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम लोग पूजा के जगह पे पहुँच चुके हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं माता सावित्री का कैसे बनाया हुआ है मूर्ति। ये हाथ से बनाए हैं हल्दी से, और जिसको कौड़ी से और सिंदूर काजल सब लगा के आंख नाक कान यहाँ पे बनाते हैं। एक्चुअली ये जो मूर्ति स्थापित होती है ना, सिलबत्ता, सिल जो पीसते हैं ना मसाला, वो सिल और सिलबत्ते में बनाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं नया साड़ी भी पहना है, कितनी सुंदर दिख रही है माता। और साइड में देख सकते हैं खूब सारी साड़ियाँ रखी हैं, क्योंकि इसमें साड़ियों का भी पूजा किया जाता है, तो जो कि पूजा के बाद लोग पहनते हैं। तो पंडित जी आए नहीं तो नहीं थे तो हम लोग ना इससे पहले प्रिपरेशन कर रहे थे, जो छिलका वगैरह निकालना है जो भी है थोड़ा बहुत करके रख रहे थे, सो that उनके आने के बाद जल्दी पूजा हो सके, क्योंकि पंडित जी बहुत ऑक्यूपाई रहते हैं आज के दिन। तो यहाँ पे देखिए पंडित जी आ चुके हैं और पूजा स्टार्ट कर दिए उन्होंने। ये देखिए पंडित जी पूजा स्टार्ट कर रहे हैं।
ଅନାଦି ପରମ କାରଣ ଜଗତ ହିତେ ଦେହ ଧରି ଧରାରେ ଧର୍ମ ରକ୍ଷା କରେ।
तो यहाँ पे ना पंडित जी कथा पढ़ रहे थे, कथा फिनिश मतलब कथा हम लोग सुन रहे थे सब बैठ के। और यहाँ पे मैं कैसे दिख रही हूँ, एकदम धूप में जाके एकदम काली काली, मतलब अजीब सी दिख रही हूँ। यहाँ पे मम्मी और आंटी खड़ी हैं क्योंकि पैर में थोड़ा दर्द हो रहा है, तीन चार दिन से मम्मी भी बैठ नहीं पा रही और आंटी का तो वैसे ही घुटनों में थोड़ा दर्द है। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट पूजा ख़त्म हो चुकी है, प्रसाद सब लगा रहे हैं पंडित जी। और यहाँ पे हम लोग सब पुष्पांजलि देने के लिए खड़े हुए हैं।
ନାଗାରଣାୟ ଶ୍ରୀ ବିଭୂଷିତାୟ।
इसके बाद बस आरती वगैरह होगी, नारियल वगैरह फोड़ेंगे और पूजा ख़त्म हो जाएगी। नारियल बस लास्ट में फोड़ेंगे, फोड़े नहीं थे। और यहाँ पे आरती चल रहा है। तो कुछ ऐसे ही होता है यहाँ पे हम लोग का सावित्री व्रत। आप लोग बताना ज़रूर कैसे करते हैं। यहाँ पे पंडित जी साड़ी रखे हैं ना, जो लोग पूजा के लिए दिए हैं, उसको ना माता को छुआ के, जो सुहागनों वाले सामान रहता है ना उसको भी माता को छुआ के देते हैं, जिसको हमको बाद में यूज़ करना, मतलब उसी दिन करना रहता है। और यहाँ पे सब लोग एक ही साथ मतलब हम लोग आरती कर रहे थे, मतलब दिया घुमा रहे थे। तो ये हो गई हमारी पूजा। अभी सावित्री, अभी पंडित जी सबको ना आशीर्वाद दे रहे हैं। तो अभी सब पैर छू के उनको दक्षिणा दे के बस पूजा यहाँ पे ख़त्म हो गई है। और अभी सब लोग अपना अपना जो साड़ी है, भोग है, सब लेके घर वापस जाएंगे। फिर उसको वो पहनेंगे, पहन के तुलसी माता का पूजा करेंगे, फिर पतियों को प्रसाद खिलाएंगे। तो यहाँ पे मैं घर आ गई हूँ। लव आज गया नहीं था, वो सो रहा था और उसको छोड़ के हम चले गए थे। और यहाँ पे देखिए मेरे जो मास्टर कैमरामैन है लव, कैसे कर दिए, और जो मेन चीज़ है वही ब्लर हो गया है। तो जीत यहाँ पे मेरे को सिंदूर लगा रहे हैं। यहाँ पे हम लोग को शंखा में भी सिंदूर लगाते हैं, सिंदूर तो मैं वही बोल रही थी उनको, शंखा में लगा दीजिए। और उसके बाद वो मुझे जो शंखा रहता है ना, रेड कलर का शंखा जो उड़िया लोगों का मेन रहता है, जैसे बंगाली लोगों का वाइट रहता है, हमारा रेड रहता है, वो मुझे पहना रहे हैं। और मेन मेन चीज़ मेरा बेटा एकदम उसमें कलाकारी कर दिया है, वही रिकॉर्ड नहीं हो पाया है <laughs> बाकी सब हो गया है। एनीवेज हो गया। मैं यहाँ पे जीत को प्रसाद खिला रही थी और मैं थोड़ा जल्दी जल्दी कर रही हूँ। और उसके बाद जीत को मैं उनको पैर पड़ूंगी। फिर मैं उनको यहाँ पे बोल रही थी कि एटलीस्ट आशीर्वाद तो दे दो, तो हंस रहे हैं कैसे आशीर्वाद दे रहे हैं। एनीवेज पूजा हो गया, मैं थोड़ा जल्दी जल्दी कर रही थी। यहाँ पे देखिए हम लोग का जो व्रत पूजते हैं ना, तो उस व्रत को ना सात गांठ लगाते हैं लक्ष्मी नारायण के नाम पे, और उसको हाथ में पहनते हैं, बाएं हाथ में, वही मैं कर रही थी। उसके बाद मैं तुलसी माता को प्रणाम करूँगी, घर के बड़ों को प्रणाम करूँगी, फिर जाके मैं प्रसाद अपना जो फास्ट है वो तोड़ सकती हूँ। सुबह से अभी तक पानी भी नहीं पिया हुआ है। मम्मी को प्रणाम कर रही हूँ, अभी पापा उस रूम में चेंज कर रहे हैं तो जाऊँगी पापा को प्रणाम करने के लिए। और लव जाके बोल रहे हैं मुझे भी प्रणाम करो मम्मी, सबको कर रहे हो तो। वो मुझे कर लिया और बोलता है अब आप मुझे करो। <laughs> तो भगवान को यहाँ पे मैं प्रणाम कर रही थी तो क्या पैर जोड़ के मेरे सामने खड़ा हो गया कि मम्मी देखो मुझे प्रणाम कर रही है। <laughs> बच्चे ना इतने मासूम होते हैं और मुझे गले लगा लिया कि चलो मम्मी ने मुझे प्रणाम किया करके। तो मम्मी वही उसको समझा रही थी कि ऐसा नहीं करते बेटा, छोटों को नहीं प्रणाम करते। और वो बैठ के प्रसाद खा रहे। और यहाँ पे मम्मी भी पापा को प्रणाम कर रही है, वही रिचुअल कर रही है और मम्मी पापा को प्रसाद खिलाएगी, फिर जाके फास्टिंग तोड़ेगी।
हे गाइस, हो गई पूजा। ह्यूमिडिटी आज बहुत है, मतलब धूप ज़्यादा नहीं है, ह्यूमिडिटी ज़्यादा है, तो इसलिए ज़्यादा थोड़ा अजीब लग रहा है। फिर चलिए खाना बना लेते हैं, सिंपल सा लंच बनेगा। तो चलिए खाना बना के फिर आपसे बात करती हूँ।
तो गाइज़ आने के बाद ना लगभग ग्यारह साढ़े ग्यारह हो गया था। तो यहाँ पे लंच की तैयारी हो रही है, मम्मी चावल पसा रही है और मैं भिंडी आलू बस काट दी थी। यहाँ पे भिंडी आलू की सब्ज़ी बन गई है, चावल भी बन गई है, दाल बन गई है और आलू डाल दी थी।
गाइस ये हो गई भिंडी की सब्जी,
तो सिंपल सा लंच है। ये देखिए दाल चावल आलू चोखा बड़ी चूड़ा और भिंडी आलू की सब्ज़ी, दही बैंगन है और आम है। मीठा आम हम लोग मतलब जो चावल रहते हैं ना उसमें खाना बहुत पसंद करते हैं। तो यही सिंपल सा लंच है। तो आइए आप भी हमारे साथ थोड़ा सा लंच कर लीजिए। तो यही सिंपल है, इस सब की रेसिपी है चैनल पे, आप चाहे तो देख सकते हैं। दही बैंगन बड़ी चूड़ा बहुत टेस्टी लगता है और बहुत इजीली बन जाता है, जाके ज़रूर चेकआउट करना।
तो हो गया खाना फिनिश, लंच वंच हो गया। ये रहे पतिदेव खाना खा रहे हैं। गर्मी बहुत है आज, गर्मी मतलब ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा है। तो गाइस हो गया सबका खाना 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 पीना फिनिश। तो पापा, लव, जीत सब लोग लंच कर लिए। और ये रहा मेरा खाना। आज तो बस फ्रूट खाना है ना, मैंगोज ही है फ्रूट्स में, ये खाएंगे। अभी थोड़ा खा के फिर मैं जाऊँगी थोड़ा रेस्ट करने के लिए। एक्चुअली सुबह उठने के चक्कर में रात को बार बार नींद टूट रहा था, तो अच्छे से सोई नहीं हूँ और आँख एकदम कैसे कैसे लग रहा है। सो let's see जो भी होता है, मिलती हूँ आपसे इवनिंग में।
तो गाइस आज हम लोग कोई भी पका हुआ खाना नहीं खाते हैं, या तो जब भोग लगे होते हैं वो फ्रूट्स खाते हैं, नहीं तो ये जो भोग लगता है ना मूंग दाल जो भिगोया हुआ उसमें केला नारियल सब डाल के दही वगैरह भी डाल सकते हैं, अगर आप चाहे तो ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं, लेकिन कुछ पका होना नहीं चाहिए। यही मैं इवनिंग को खा रही हूँ इसको, ये बन गया मेरा <laughs> खाना। तो बस यही था आज का मेरा खाना। Hello guys, good evening and welcome back to the channel. तो अभी हो चुका है इवनिंग। मैं खाना खा के, खाना नहीं बस एक आम ही खाई थी, एक आम खाई थी और आ, मिश्री बोलते हैं ना मिश्री, तो वो डल्ला मिश्री आता है, उसको मम्मी डाली थी पानी में, उससे पीने से पेट ठंडा रहता है, उसी को पी के बस मैं थोड़ा सो गई थी। अभी थोड़ा अच्छा लग रहा है। आज ना गर्म मतलब धूप ज़्यादा नहीं था बट ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा थी, तो इसलिए थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा था। तो एनीवेज आज का हो गया सावित्री व्रत।
तो हाँ, एक चीज़ आपको वीडियो में बता रही थी ना कि जीत, जब मैं आई ना, जीत मेरे को सिंदूर और वो शंखा पहना रही थी, तो उसको मैं थोड़ा जल्दी जल्दी कर रही थी क्योंकि ना मुझे थोड़ा सा अजीब लगता है ना, मतलब पापा गए थे मम्मी को लेने के लिए, पहले मुझे ड्रॉप कर दिया और फिर मम्मी को लेने गए थे, तो उससे पहले मुझे ख़त्म करना था। हालांकि शादी को सात साल हो चुका है, मम्मी भी करती है, बट मुझे ना पापा के सामने थोड़ा सा अजीब लगता है ये सब करना, सो इसलिए जल्दी जल्दी कर रहे थे। मम्मी को तो पता है, मम्मी के सामने तो हो जाता है, बट पापा के सामने थोड़ा सा अजीब लगता है। सो एनीवेज कुछ ऐसा ही रहा आज का पूजा, बहुत अच्छे से हो गया, thank God. हमारे घर के पास जो रहते थे ना, जिस मम्मी के घर के पास जहाँ हम लोग करते थे, वो शिफ्ट कर लिए दूसरी जगह, तो हम लोग बहुत परेशान हो गए थे कहाँ करेंगे, लेकिन चलिए भगवान की कृपा है दूसरी जगह हो रही थी पूजा तो वहाँ पे भी कर लिए। तो आज के पूरा दिन के स्केड्यूल में बेचारा लव बहुत डिस्टर्ब हो गया, उसका खाना पीना थोड़ा मैं ध्यान नहीं दे पाई। ऐसा होता है ना कि मैं जब तक उसके पास ना बैठूँ या फिर उसको मैं ना खिलाऊँ तो मुझे थोड़ा सेटिस्फेक्शन नहीं रहता। वैसे जीत पापा दोनों उसको थोड़ा थोड़ा खिलाए थे, लेकिन गॉड नोज़ क्या खाया क्या नहीं। तो रात को अभी थोड़ा सा बनाऊंगी मैं पराठा और सब्जी, बस दोनों खाएंगे, बाकी बाकी और कुछ नहीं। और ये रहा मेरा झुमका, इसको मैंने मीशो से लिया है, तो अच्छा आया, मुझे नहीं एक्सपेक्ट कर रही थी कि ये इतना अच्छा आएगा करके, बहुत प्यारा दिख रहा है नहीं। तो इसका हॉल मैंने डाला हुआ है, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगी, आप ज़रूर चेकआउट करिए मीशो का वो हॉल। I hope आपको ज़रूर पसंद आया होगा। सो, तो कुछ ऐसे ही था आज का हमारा ये वट सावित्री का व्रत, यानी कि उड़ीसा का सावित्री व्रत। तो I hope आप लोगों को ये ब्लॉग ज़रूर पसंद आया होगा। ब्लॉग पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिए। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। लाइक नहीं करते यार, प्लीज़ लाइक कर दीजिए सो that मुझे मोटिवेशन मिले, तो आगे और भी अच्छे अच्छे इंटरेस्टिंग ब्लॉग्स आएंगे। सो कीप सपोर्टिंग मी। तो मिलती हूँ अगली एक न्यू वीडियो के साथ। Till then stay healthy, stay happy and keep loving your life.